सदगुरु कबीर का एक पद और उस पर कुछ विचार। सदगुरु कहते हैं, नर हरिलाग दौ विकार बिनु ईंधन, मिले न बुझावन हारा। मैं जानो तो ही से व्यापै, जरत सकल संसारा। पानी माहि अगिन को अंकुर जरत बुझावै पानी। एक न जरे जरे नौ नारी, युक्ति न काहू जानी। शहर जरे पहरू सुख सोवे, कहे कुशल घर मेरा। पुरिया जरे वस्तु निज उबरे, विकल राम रंग तेरा। कुब्जा पुरुष गले एक लागा, पूजी न मन की श्रद्धा। करत विचार जन्म गौ खीसे, ईतन रहत असाधा। जानी बूझ जो कपट करत है, तही असमंद न कोई। कहीं कबीर तही मूढ़ को भला कौन विधि होई। इस पद की पहली पंक्ति में सदगुरु कबीर अपने श्रोताओं को आदेश देते हैं। नर हरि लाग, ए नर, ए मनुष्य, तू हरि में लग। मनुष्य को नर कहा जाता है, लेकिन नर कौन? एक तो नर नारी सहज भाषा में है, लेकिन असली नर कौन? नर किसे कहना चाहिए? न और र दोनों अक्षर को आप अलग अलग करके समझें। न कहते हैं नहीं को और र कहते हैं रमन करने को, आसक्त होने को। जिसका मन कहीं भी आसक्त नहीं होता, सबसे सब समय अनासक्त है, वह नर है। स्त्री शरीर में हो या पुरुष शरीर में हो, जो कहीं भी अपने मन को दुनिया के बाहरी पदार्थों में नहीं लगाता, नहीं रमाता, वही नर। ईशावास्योपनिषद में एक मंत्र आता है, कुर्वन् नेवेह कर्माणि जिजीविषे शतम समाह एवं त्वयि नान्यथे तो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे। कुर्वन् नेवेह कर्माणि जिजीविषेत शतम समा। मनुष्य को कर्म करते हुए सौ साल तक जीने की इच्छा करना चाहिए। वैदिक ऋषि मनुष्यों की उम्र प्रायः सौ साल मानते थे। कुछ लोग सौ से ऊपर भी चले जाते थे। ऋग्वेद में ही आता है, माम तेयो दीर्घतमा यजुर्वान दसवें युगे। ममता का पुत्र दीर्घतमा नब्बे साल में बूढ़ा होने लगा। दीर्घतमा ऋषि बहुत प्रसिद्ध ऋषि है ऋग्वेद का, और उनके मंत्र बहुत उपयोगी हैं, बड़े काम के। तो ऋग्वेद के ऋषि प्रायः सौ साल जीने की इच्छा करते हैं। जीवेम सरदा शतम, पश्येम सरदा शतम, शृणुयाम सरदा शतम, प्रभराम सरदा शतम। हम सौ वर्ष जिए, सौ वर्ष देखें, सौ वर्ष सुने, सौ वर्ष बोलें। ऋग्वेद में कहीं भी हजार साल, दो हजार साल, दस हजार साल, लाख साल जीने की बात नहीं आती है। हजार, दो हजार, दस हजार, बीस हजार, लाख, दस लाख और करोड़, दस दस करोड़, अरब अरब वर्ष जीने की बात तो आती है पुराणों में। पुराणों के ऋषि गप मारने में सबसे आगे निकल गए हैं।
वेदों के ऋषि ऐसे गप नहीं मारते। उनकी अपनी जो भावनाएँ हैं, उनकी अपनी जो समझ है प्रकृति के प्रति, प्रकृति, प्राकृतिक शक्तियों को देवता मानकर वे उपासना करते हैं, यज्ञ हवन करते हैं, वो बात अलग है। लेकिन वे लंबी चौड़ी बात, अतिशयोक्तिपूर्ण बात, मिथ्या महिमा की बात नहीं करते। यहाँ इस मंत्र में ऋषि कहते हैं, कुर्वन् निवेह कर्माणि जिजीविते शतम समा। मनुष्य को चाहिए कि कर्म करते हुए सौ साल तक जियो, सौ साल तक जीने की इच्छा करे। ऋषि ये नहीं कहते कि बैठे बैठे सौ साल तक जीने की इच्छा करो, कर्म करते हुए। जब तक शरीर है, हर आदमी को कुछ न कुछ करते रहना चाहिए शक्ति चले तक। अकर्मण्य आलसी होकर के बैठ जाएँगे तो शरीर ही सड़ जाएगा, रोगी हो जाएगा। शक्ति अनुसार परिश्रम करते रहने से शरीर स्वस्थ रहता है, मांसपेशियाँ स्वस्थ रहती हैं। इसलिए जो जहाँ जिस स्थिति में है उसे उस स्थिति में काम करना चाहिए। बूढ़ा आदमी है, घर में अपना कुछ कर ले। कहें कबीर कुछ उद्यम कीजिए, आपन खाए और को दीजिए। साहब कहते हैं कुछ उद्यम करो, परिश्रम करो, कमाई करो, अपना भी खाओ, औरों को भी खिलाओ। खाली अकर्मण्य आलसी बन करके क्यों बैठे हो? एक ऋषि ये भी कहते हैं, सौ साल तक कर्म करते हुए जीने की इच्छा तो करो, लेकिन एवं त्यो, एवं त्वयि नान्य थे तो अस्ति। कर्म करने के अलावा तुम्हारे पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। लेकिन ध्यान रखना, न कर्म लिप्यते नरे, तुम न रहो, किसी कर्मों में लिपायमान न होना, कर्म करो, अनासक्त होकर के कर्म करो, निष्काम होकर के कर्म करो। इसीलिए गीता में बारंबार निष्काम कर्म करने पर बल दिया गया है।
यहाँ सदगुरु कबीर कहते हैं, नर हरि लाग। ए मनुष्य, तू हरि में लग। हरि कौन? क्या है हरि जिसमें लगे? यहाँ लगने का अर्थ समर्पित होना। हरि कौन? यहाँ सदगुरु जिस हरि की बात कहते हैं, वह हरि या तो ज्ञान है या गुरु है। और अंत में ज्ञान और गुरु दोनों के एक अर्थ। गुरु से हमें ज्ञान मिलता है और जो ज्ञानवान है वो गुरु है। सदगुरु कबीर बीजक में हरि शब्द का अनेक बार प्रयोग किए हैं, लेकिन अलग अर्थ में, खंडन में भी और मंडन में भी। जहाँ मंडन में हर शब्द का वे प्रयोग करते हैं, वहाँ उसका अर्थ ज्ञान, गुरु और आत्मा लेते हैं। समान रूप से हरि शब्द सुनते ही आदमी के मन में विष्णु का अर्थ ध्वनन होने लगता है। हरि के लिए, विष्णु के लिए हरि शब्द का प्रयोग प्राय किया जाता है। लेकिन यह भी समझना होगा कि विष्णु के लिए हरि शब्द का प्रयोग बहुत पुराना नहीं है और हरि का अर्थ परमात्मा भी लिया जाता है। तो हरि का परमात्मा अर्थ यह भी बहुत पुराना नहीं है। लगभग इक्कीस बाईस सौ साल के आसपास से हरि का परमात्मा अर्थ शुरू हुआ है। और थोड़ा बहुत खींच सकते हो आगे पीछे। ऋग्वेद में भी हरि शब्द का प्रयोग अनेक बार हुआ है, लेकिन ऋग्वेद में अधिकतम जगह हरि शब्द का प्रयोग घोड़ा के अर्थ में हुआ है। ऋग्वेद में हरि का अर्थ परमात्मा के अर्थ में प्रयोग तो नहीं हुआ है हरि शब्द, घोड़ा के अर्थ में हुआ है। और घोड़ा क्या है? सूर्य की किरणें। सूर्य की किरणों के लिए ऋग्वैदिक ऋषि हरि शब्द का प्रयोग करते हैं। वाल्मीकि रामायण में हरि शब्द का प्रयोग बानर के अर्थ में है। सुग्रीव को, बाली को, अंगद को हरिश्वर कहा गया है। हरियो, हरिश्वर हरियों का ईश्वर, हरियों का मालिक, अर्थात बानरों का नेता।
वाल्मीकि रामायण में भी कहीं हरि शब्द का प्रयोग परमात्मा नहीं है, बानर है। हरि शब्द का परमात्मा परक अर्थ गुप्त युग में हुआ है। और गुप्त युग ईसा के 300 साल के बाद का लगभग समय है। तो 18-1900 साल के आसपास आप कह सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा इसको। और तब ज्ञानियों ने फिर कहा कि परमात्मा बाहर कहाँ है, तो उन्होंने आत्मा के लिए फिर हरि शब्द का प्रयोग शुरू कर दिया। सदगुरु कबीर जिस समय अपनी बातें कह रहे थे उसके 500 साल पहले भारत में राम भजन शुरू हो गया था और लगभग डेढ़ हजार साल पहले हरिभजन शुरू हो गया था। भारत में हरिभजन 2000 साल से पुराना नहीं है। आप इसको अधिक विस्तार से समझना चाहते हैं तो महाभारत का शांति पत्र पढ़, पर पढ़ सकते हैं, लेकिन वहाँ समझ में बात नहीं आएगी। वासुदेव शरण अग्रवाल एक बड़े अच्छे विचारक हुए हैं, उन्होंने महाभारत पर बहुत काम किया है। उनकी पुस्तक है भारत सावित्री। इस पर उन्होंने हर शब्द पर लंबा अपना विश्लेषण दिया है और बताया है कि भारत में हरिभजन ईरानियों के प्रभाव से चला है। इसको आप थोड़ा देखना चाहें, आप गुरुदेव जी की बीजक व्याख्या के चौंतीसवें शब्द की व्याख्या में देख सकते हैं विस्तार से। और अभी जो पुस्तक आई है गुरुदेव जी की महाभारत मीमांसा, उसमें भी देख सकते हैं। यहाँ सदगुरु कहते हैं हरि लाग, हरि में लगो। वो हरि कौन? ज्ञान, गुरु। ऐ मनुष्य, तू गुरु की शरण में लग, ज्ञान को समझ। तो लोगों ने पूछा क्यों, क्या मिलेगा, क्यों लगे? सदगुरु कहते हैं दौ विकार बिनु ईंधन, तेरे भीतर दावाग्नि लगी हुई है और उस दावाग्नि में तू निरंतर जल रहा है। हर आदमी के भीतर आग लगी हुई है। अहंकार की आग में दहत सकल संसार, तैसे बाँचे संतजन तुलसी शांति आधार। गोस्वामी जी कहते हैं अहंकार की आग में संसार के सारे लोग जल रहे हैं। हर आदमी जल रहा, हर आदमी के भीतर लगी हुई है दावाग्नि।
काम की आग, क्रोध की आग, लोभ की आग, मोह की आग, ईर्ष्या की आग, राग की आग, द्वेष की आग, बैर विरोध की आग, अहंकार की आग, यही तो आग है। और इस आग में कौन नहीं जल रहा है? जो अपने को इस आग में जलने से बचा ले वही धन्य है, वही असली ज्ञानी है। क्यों दुखी है आदमी? अपने भीतर की आग से। ये आग ऐसी आग है, इसमें कोई ईंधन नहीं है। आग जब लगती है तो ईंधन चाहिए, कोयला, लकड़ी, कंडा, पैरा, पत्ते, झाड़ झंखाड़, तेल, पेट्रोल, कपड़ा, कुछ तो चाहिए। बिना ईंधन के आग लगेगी कैसे? सदगुरु कहते हैं तुम्हारे भीतर जो आग लगी हुई है, जिस दावाग्नि में तुम जल रहे हो, जिस आग से रात दिन पीड़ित हो रहे हो, यह ऐसी आग है कि इसमें कोई बाहरी ईंधन नहीं है। तो साहब कहते हैं, लोगों ने कहा साहब क्या इसमें सचमुच में कोई ईंधन नहीं है? साहब कहते हैं है भी ईंधन। वो कौन सा ईंधन है? विकारों का ईंधन, मनोविकारों का ईंधन। उसी का हम कह सकते हैं काम, क्रोध, लोभ, मोह, राग, द्वेष, इन्हीं का ईंधन पा करके हम, ये हमारे भीतर की आग जलती है। जिसके भीतर में काम नहीं, क्रोध नहीं, लोभ नहीं, राग द्वेष नहीं, कोई भी कारण नहीं, उसके भीतर आग क्यों लगेगी? वो जलेगा क्यों? वो तो शांत शीतल हो गया। मिले न बुझावन हारा। तुम इस आग में जल रहे हो, लेकिन आज तक तुम्हें बुझाने वाला कोई मिला नहीं। बुझाने वाला मिल गया होता तो जलने से बच गए होते। जल रहे हैं, इसका अर्थ बुझाने वाला मिला नहीं। साहब कहते इसीलिए तुम्हें गुरु में लगना है, गुरु की शरण में समर्पित होना है। गुरु इस आग से बचने का रास्ता बताएंगे। जिन्होंने अपने भीतर की आग को बुझा लिया है वही गुरु हैं, बाकी सब गुरु हैं, हमारे जैसे लोग कह सकते हैं आप।
जो अपनी आग को बुझा ले वो गुरु, चाहे किसी कपड़े में हो, कपड़े के चक्कर में नहीं पड़ना है कभी भी। ये कपड़े का अहंकार हद भटकाता, हद भटकाता है। जितना गृहस्थ नहीं भटने, भटके हैं, उतने कपड़ा, साधु कपड़ा पहनने वाले भटक गए हैं, महा अहंकार में जल रहे हैं। अब अहंकार में नहीं जल रहे हैं, पता नहीं किस किस की आग में जल रहे हैं। ये कपड़े का अहंकार नरक में ले जाकर के डुबा देगा। अपने भीतर की आग को समझना है और समझ करके बुझाना है। जो बुझा दिया वही साधु, वही संत, वही गुरु, वही महात्मा और वही ज्ञानी। लेकिन हमें आज तक ऐसे गुरु नहीं मिले जिनकी शरण में लग करके हम अपनी आग को बुझा लें। अब आवश्यकता है ऐसे गुरु की खोज करने की। लेकिन यह भी समझना होगा, गुरु हमें केवल आग बुझाने का रास्ता बताएँगे, हमारी आग को बुझाएँगे नहीं, वे अपनी आग को बुझाएँगे। अपनी आग को हमें बुझाना होगा, लेकिन रास्ता बताने वाला चाहिए ना। इसीलिए गुरु की शरण में लगने की आवश्यकता है। मैं जानो तो ही से व्यापे जरा सकल संसारा। सब ये भी कहते हैं, ध्यान देना, तुम्हारे भीतर आग तो लगी है, तुम आग में जल तो रहे हो, लेकिन यह मत समझना कि ये तुम्हारे भीतर जो आग लगी है, इस आग को किसी दूसरे ने लगाई है। हमारे भीतर कोई दूसरा आग लगा ही नहीं सकता है। इस आग को हमने स्वयं ही लगाया है, हमारी लगाई हुई आग है ये। बाहर निमित्त हो सकते हैं, उपादान तो हमारा, हमारे भीतर है, अज्ञान, अहंकार। अपनी ही भूल कह सकते हैं, घर को लगा दी आग घर की चिरागों ने। हमारे ही अज्ञान ने, हमारे अहंकार ने, हमारी भूल ने हमारे भीतर आग लगाई है। जिम्मेदार दूसरा नहीं है, जिम्मेदार हम स्वयं हैं। हम न चाहें तो हमें दुखी कौन करेगा? हमें न चाहें तो हमारे भीतर काम की आग कौन लगा सकता है, क्रोध की आग कौन लगा सकता है? कहीं ना कहीं हमारी दुर्बलता होती है।
तभी हम उलझते हैं, तभी हम फंसते हैं और तभी हम भटकते हैं। अपने आप को पूरी तरह से संभाल लिए, सारी दुर्बलता खत्म, कोई विकार रह ही नहीं गया, किसी में हिम्मत नहीं है हमारे भीतर आग लगाने की। इसलिए सदगुरु कहते हैं, मैं जानो तो ही से व्यापे। मुझे मालूम है कि जिस आग में तुम जल रहे हो, इस आग को तुमने ही लगाई है और जरा सकल संसारा, सारा संसार जल रहा है। तो प्रश्न ये हो सकता है, जब आग हमने ही लगाई है और आग मानो हमारा अपना स्वरूप है, तो इसको हम बुझाएं कैसे? साहब कहते हैं घबराना मत, भले तुमने आग लगाई है लेकिन तुम ही बुझा सकते हो, तुम्हारे पास शक्ति है। क्यों? क्योंकि ये आग तुम्हारा स्वरूप नहीं है, तुम्हारा स्वभाव नहीं है। पानी माही अगिन को अंकुर जलद बुझावे पानी। सदगुरु उदाहरण देते हैं, पानी को आग का संपर्क मिल जाता है तो आग के संपर्क से पानी गर्म हो जाता है, और गर्म ही नहीं होता, खौलने लग जाता है। वह खौलता पानी यदि हमारे शरीर के किसी अंग में पड़ जाए तो वह अंग तुरंत जल जाएगा, फफोले पड़ जाएंगे, घाव बन जाएगा। तो इसका मतलब यह नहीं है कि पानी का स्वभाव गर्म है। पानी का स्वभाव मूलतः शीतल है, भले वह आग के संपर्क से खौल रहा है और दूसरे को जला भी दे रहा है, लेकिन जलाना पानी का स्वभाव नहीं है। उस खौलते पानी को जलती हुई आग में डाल दो, परिणाम क्या होगा? आग और जलेगी कि बुझेगी? पानी का स्वभाव गर्म होता तो आग में डालने से वो आग को भड़का देता, लेकिन खौलता पानी भी आग को बुझाता है। इसका मतलब भले खौल रहा है पानी, स्वभाव शीतल है। ऐसे ही भले हम मनोविकारों की आग में जल रहे हैं, लेकिन हमारा स्वभाव शीतल है। गर्मी, उष्णता ये पानी का स्वभाव नहीं है, वो तो संपर्क मिल गया है आग का, इसलिए पानी उष्ण हो गया है, गर्म हो गया है, अन्यथा वो तो शीतल है। ऐसे ही शरीर संसार के संबंध से हमारे अंदर विकार पैदा होते हैं। विकार हमारा स्वभाव नहीं है।
शरीर का संबंध ना होता तो कौन विकार होता? पैसे के संबंध से लोभ होता है, प्राणों संबंध से मोह होता है, उसी बीच में प्रतिकूलता पड़ने पर लोभ होता है। सारा विकार सोपाधिक है, उपाधि से है, संपर्क से होता है, अन्यथा विकार हमारा स्वभाव नहीं होता। यदि विकार हमारा स्वभाव होता तो हम कितना भी प्रयत्न करते विकारों को शांत नहीं कर सकते, उन्हें मिटा नहीं सकते, क्योंकि स्वभाव को दूर नहीं किया जा सकता। कितना भी हम प्रयत्न करें, आग से आग की गर्मी को दूर नहीं कर सकते हैं। स्वभाव है गर्मी आग का, आग और गर्मी अलग-अलग होगी ही नहीं, कैसे करोगे? गुड़ से उसकी मिठास को दूर कैसे करोगे? मिठास अलग हो गई तो फिर उसे गुड़ कहेगा कौन? स्वभाव है। ऐसे ही यदि काम क्रोध लोभ हमारे स्वभाव होते तो कभी इन पर विजय हम पा ही नहीं सकते, इनका त्याग कर ही नहीं सकते। लेकिन प्रत्यक्ष हम देखते हैं विवेक द्वारा, विचार द्वारा, संयम द्वारा, साधना द्वारा इन सारे विकारों का शमन किया जा सकता है और लोग करते हैं। और दूसरी बात, किसी का स्वभाव किसी के लिए दुखदाई नहीं होता है, विजाति ही दुखदाई होता है। यदि काम हमारा स्वभाव होता तो काम के आने पर हम कभी दुखी नहीं होते, कभी विह्वल और व्याकुल नहीं होते। क्रोध हमारा स्वभाव होता तो क्रोध हमारे लिए दुखदाई ना होता। लोभ मोह हमारे स्वभाव होते तो लोभ मोह हमारे दुखदाई ना होते। रागद्वेष हमारे स्वभाव में होते तो रागद्वेष हमारे दुखदाई नहीं होते। लेकिन प्रत्यक्ष है कि सारे विकार दुखदाई हैं, इसका अर्थ है कि हमारा स्वभाव नहीं है। सदगुरु कहते हैं घबराओ मत, ये मत सोचना कि इस, इन विकारों को, इन आगों को तुमने ही लगाया है तो तुम इससे बच नहीं सकते। बच सकते हो क्योंकि तुम्हारे स्वभाव में नहीं है, आगंतुक है, संपर्क से, देह की उपाधि से ये विकार पनपते हैं। इसलिए आप उदाहरण देते हैं कि पानी माही अगिन को अंकुर जरद बुझावे पानी। देखो कि आग के संपर्क से पानी गर्म हो जाता है, लेकिन गर्म पानी भी आग को बुझा देता है। इसी प्रकार अपनी भूल से तुमने भले विकार पैदा कर लिए, बस समझ जाओ इनको, तो विवेक विचार संयम द्वारा इन सारे विकारों को मिटा करके पूरा का पूरा शांत हो सकते हो। इसी जीवन में पूर्ण आनंद का अनुभव कर सकते हो। लेकिन हम ये काम नहीं करते।
इसलिए सदगुरु कहते हैं, एक न जरे जरे नौ नारी, युक्ति न काहू जानी। एक नहीं जलता, नौ नाड़ियां जलती हैं और उस एक को जलाने की युक्ति कोई जानता नहीं है। यहाँ एक और नौ क्या है? कुछ भी अर्थ किया जा सकता है, लेकिन अर्थ होना चाहिए युक्तिपूर्वक और प्रसंग के अनुकूल। यहाँ एक है वासना, नौ नौ नाड़ियों से ग्रथित काया। शरीर में बहत्तर हज़ार नाड़ियां मानी गई हैं, लेकिन उन नाड़ियों में नौ नाड़ियां मुख्य मानी गई है। हस्तिनी, कुहनी, गणेशनी, वारुणी, अलम्बुसा आदि, ये नौ नाड़ियां मुख्य मानी गई हैं। और नौ शब्द का प्रयोग नाड़ियों के लिए साहब ने बीजक में अनेक जगह किया है। तो एक न जरे जरे नौ नारी, एक वासना नहीं जलती, किंतु बारंबार नौ नाड़ियों से ग्रथित यह काया जलती है, शरीर जलता है। युक्ति न काहू जानी, शरीर रहते रहते वासना की, वासना को कैसे जलाएं, यह युक्ति कोई जानता नहीं है। इसीलिए लोग भटकते हैं और दुखी होते हैं। शरीर तो बार बार मर रहा है और बार बार मिल भी रहा है। शरीर का मरना कोई बड़ी बात नहीं, तो प्रकृति की घटना है, वो हमारे हाथ में नहीं है। कितना भी हम उपाय कर लें, शरीर को मरने से, मिटने से बचा नहीं सकते। करना क्या है? शरीर रहते रहते शरीर की वासना को खत्म कर देना, वासना को मिटाना है। इसी के लिए युक्ति है, भेद प्रभेद है, संयम साधन भजन पूजन है। विवेक द्वारा, विचार द्वारा हम वासना को जलाने का काम नहीं करते, किंतु वासना जिससे और बलवती हो वही काम हम करते हैं। शरीर छूट गया, वासना नहीं छूटी, वासना नहीं मिटी, तो क्या होगा? फिर आना पड़ेगा संसार में, जहां आशा तहां बासा। साहब ने बीजक में ही कहा है, उलटवासी में, साहब को दिमाग भी अद्भुत दिमाग, अद्भुत अद्भुत युक्ति, अद्भुत अद्भुत बात उन्हें सूझती थी। वे कहते हैं, हंस उड़ाने ताल सुखाने चहले बिंदा पाऊ। हंस उड़ गया, उसके पश्चात तालाब सूख गया।
लेकिन आश्चर्य क्या हुआ, हंस के उड़ जाने के बाद भी हंस के पैर कीचड़ में धंस गए। कहीं देखा है आपने ऐसा? संसार में होता क्या है, जब तालाब का पानी सूख जाता है तब तालाब के आस पर रहने वाले जो पक्षी होते हैं वो उड़ जाते हैं। जब तक तालाब में पानी है पक्षियों का वहाँ बसेरा होता है, क्योंकि उसमें खाने को मछली मेढक आदि मिल जाते हैं। तालाब का पानी सूख गया तो वहाँ पक्षी रहेगा कैसे? पहले पानी सूखता है तब पक्षी तालाब को छोड़ करके उड़ जाते हैं। यहाँ साहब कहते हैं पहले हंस उड़ गया तब तालाब पीछे सूखा। और आश्चर्य यह कि हंस के पैर कीचड़ में धंस गया। किसी के सामने कहो तो कहेगा कि आदमी पागल हो गया है। पागल नहीं है, समझने की देरी है बस। पहले होता क्या है, जीव रूपी हंस उड़ गया तब शरीर रूपी सरोवर सूख गया। जब तक जीव रूपी हंस इस सरोवर में है तब तक यह सरोवर सूखता नहीं है कभी भी। और जब जीव उड़ जाता है तब इसको बचाने की कोई युक्ति रह नहीं जाती है, कोई बचा भी नहीं सकता इसको। तो जीव रूपी हंस उड़ गया, शरीर रूपी सरोवर सूख गया, लेकिन हुआ क्या, चहले बिंदा पाऊ, पैर कीचड़ में धंस गए। जीव ने शरीर को तो छोड़ा, लेकिन जीव की वासना शरीर में ही रह गई, संसार में रह गई, इसलिए फिर से शरीर संसार में आना पड़ता है। वासना खत्म हो जाए तो आने का कोई कारण ही नहीं रह गया। यह चिंता ना करो कि मरने के बाद क्या होगा, चिंता यह करना है कि मरने के पहले वासना कैसे जले, वासना कैसे मिटे, इसका शमन कैसे हो। वासना मिट गई, बस सब काम पूरा हो गया। ज्ञान चौंतीसा में सदगुरु कहते हैं, जो घट घटे घट ही फिर आवे, घट ही में फिर घट ही समावे। यदि घट में घटोगे, शरीर में आसक्त रहोगे, तो मरने के बाद फिर इस गर्भवास में प्रवेश करके फिर शरीर में आना पड़ेगा। इसलिए करना क्या है, घट ही में फिर घट ही समावे। इस शरीर में रहते रहते शरीर की वासना को इसी में समाप्त कर दो, बस आना जाना बंद, सब समय के लिए कृतार्थ। तो एक न जरे जरे नौ नारी, युक्ति न काहू जानी। एक वासना नहीं जलती है, शरीर बार बार जलता है। शरीर जलने के पहले वासना कैसे जले यह युक्ति लोग नहीं जानते, इसीलिए इस जीवन में जलते हैं और आगे फिर जन्म धारण कर कर करके बराबर जलते रहते हैं।
काम करें, सेवा करें, सब कुछ करें, लेकिन वासना कैसे जले, वासना कैसे मिटे, संसार का मोह कैसे खत्म हो, इस बात पर चिंतन मनन करें और इनको मिटाने के लिए साधना भजन करें। मुख्य काम यही है। शहर जरे पहरू सुख सोवे, कहे कुशल घर मेरा, पुरिया जरे वस्तु निज उबरे, विकल राम रंग तेरा। शहर जल रहा है, पहरेदार सुख से सो रहा है। किसी ने जाकर जगाया और कहा, अरे तुम सो रहे हो, शहर में आग लगी हुई है। पहरेदार कहता है, मेरा घर कुशल मंगल है, मेरा घर सुरक्षित है, कोई चिंता की बात नहीं है। शहर अंतःकरण, इस अंतःकरण में आग लगी हुई है, जल रहा है, हर आदमी का मन दुखी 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 परेशान। और पहरू सुख सोवे, अब पहरेदार साधक असावधान है। लोग कहते हैं महाराज भजन कर रहे हैं, पूजन कर रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं, ठीक है, सब चल रहा है, और अंतःकरण जल रहा है। अंतःकरण जल रहा है तो भजन कहाँ हो रहा है? अंतःकरण जल रहा है तो साधना कहाँ हो रही है? अंतःकरण जल रहा है तो पूजा कहाँ हो रही है? हम कहते हैं भैया सब चकाचक है, बड़ा मठ बन गया, बड़े शिष्य हो गए, खूब मान सम्मान फैल गया, बड़ी कीर्ति हो गई, कहते बड़ा बहुत बढ़िया है, और रात दिन अंदर चूहिया कुतर रही है, कहाँ कुशल है? गृहस्थों का ये बाल बच्चे बढ़ जाना, परिवार का बड़ा हो जाना, मकान का बड़ा हो जाना, व्यापार का बड़ा हो जाना, बड़ी नौकरी मिल जाना, ये उनके जीवन की सफलता नहीं है। ठीक है, व्यवहारिक सफलता है, लेकिन परिवार बड़ा हो गया, धन बहुत बढ़ गया और अंदर मन जल रहा है, तो क्या करेगा परिवार, क्या करेगा धन? छोटा परिवार हो, थोड़ा ही धन हो, लेकिन मन शीतल हो। महात्माओं का मठ बहुत बढ़ गया, एक जगह नहीं, देश भर में कई कई शहरों में कई मठ बन गए, खूब चेले बन गए, लाखों लाखों, दुनिया भर में नाम फैल गया, और महाराज जी जल रहे हैं भीतर भीतर। एक बड़े महात्मा नामधारी, आप सब जानते हैं, नाम नहीं बताकर बदनाम नहीं करना है।
प्रवचन में लाखों लाखों की भीड़ होती है। एक बार उन्होंने एक संत से कहा था, वे संत भी बड़े योग्य, त्यागी, वैराग्यवान, ज्ञानी, उनका भी नाम इनमें से बहुत लोग जानते होंगे। जिनके प्रवचन में लाखों की भीड़ होती थी और जिनके बड़े चेले थे, हैं भी, अभी हैं, जीवित हैं। उन्होंने उससे कहा था, उस संत से, कि महाराज जी, मैं जहाँ जाता हूँ बड़ी भीड़ होती है, बड़ा स्वागत, बड़ा सम्मान, बड़ी पूजा आरती, बहुत चेले हैं, बहुत मठ है, लेकिन महाराज मेरा मन जल रहा है, अंदर शांत नहीं है। वो महात्मा ने कहा, ये मठ, चेला और पूजा आरती का मोह छोड़ दो, जलना खत्म हो जाएगा। लेकिन कहाँ छोड़ पाए, ये तो बड़ा मुश्किल है। तो शहर जरे पहरू सुख सोवे, और कहे कुशल घर मेरा। साधक का अंतःकरण जल रहा है और साधक असावधान होकर के सो रहा है, कहते हैं हमारा भजन हो रहा है, मठ बढ़ रहे हैं, चेले बढ़ रहे हैं महाराज, बड़ी कृपा है भगवान की। क्या होगा इससे? कोई ना जाने हमें, एक भी चेला ना बने, प्रवचन करना बिल्कुल ना आता हो, मन शीतल हो, जीवन कृतार्थ हो गया। और मन जल रहा है, बाहर वृद्धि तो क्या होगा? सभी टीम टाम आप लोगों ने देखा होगा, अब तो खत्म हो गया करीब करीब सभी शहरों में। पहले शहरों में चलते थे इक्के, तांगा, तांगा को खींचता है घोड़ा, और कई इक्के वाले अपने घोड़े को खूब सजाए रहते हैं, माथे पर क्या क्या फीता, ये वो घुंघरू और ये खूब सजाए रहते हैं। अब देखने लगेगा कि घोड़ा बड़ा सुंदर घोड़ा है, खूब सजा हुआ घोड़ा है, और घोड़ा इक्का में जुता हुआ है, सवारी बैठे खींच रहा है, और घोड़े का पेट चिपका हुआ है, तो से है तो बाहर श्रृंगार क्या करेगा? अरे घोड़ा का पेट भरना चाहिए, श्रृंगार हो या ना हो। ये बाहर का सारी ठाट बाट, ये महंती, ये गुरुवाई और, और आश्रम और ये धन और पुत्र और परिवार, ये सब घोड़े का श्रृंगार है। पेट तो भीतर चिपका हुआ है, भूखा मर रहा है, वो जल रहा है मन, क्या फायदा है? और हम कहते हैं बस सब चकाचक है, चकाचक कहाँ है? पुरिया जरे वस्तु निज उबरे विकल राम रंग तेरा। साहब कहते हैं यदि गठरी जल जाएगी तो गठरी में रखी हुई अपनी वस्तु बच जाएगी, और गठरी नहीं जलेगी तो समझ लो वस्तु बचेगी नहीं। एक गठरी उसमें कोई चीज़ बंधी हुई है। किसी ने कहा, भाई देखो, इस गठरी में आग लगा दो। तो जब ये गठरी जल जाएगी तो इसके भीतर की चीज़ बच जाएगी। बचेगी कैसे? गठरी जलेगी तो बस चीज़ भी जल जाएगी। लेकिन साहब नहीं, जब तक गठरी जलेगी नहीं, तब तक अपनी चीज़ बचेगी नहीं। अपनी चीज़ को बचाना है तो गठरी को जलाओ। ये गठरी क्या है? वही मनोग्रंथि, वही वासना। जब तक वासना की ग्रंथि नहीं जलेगी, तब तक अपने आत्मा का उद्धार नहीं होगा। रागद्वेष की ग्रंथि जब तक नहीं जलेगी, तब तक आत्मा का कल्याण नहीं होगा। इसलिए ये राग द्वेष की गठरी को, वासना की गठरी को विवेक विचार ज्ञान द्वारा जला दें, तब आत्मा का उद्धार होगा। विकल राम रंग तेरा, साहब कहते हैं, ऐ राम, ऐ जीव, तेरा रंग विकल हो गया है, कुभावनाओं में पढ़ करके तू व्याकुल हो गया, दुखी हो रहा है। इसलिए इस गठरी को जला और अपने आप को उद्धार कर। कुब्जा पुरुष गले एक लागा, पूजी नमन की श्रद्धा। करत विचार जन्म गौ खीसे ईतन रहत असाधा। सदगुरु कहते हैं, किसी युवती की शादी किसी नपुंसक लड़के से कर दो तो उस युवती के मन की इच्छा पूरी कैसे होगी, उसे संतोष कैसे होगा? ये उदाहरण है साहब का। कुब्जा पुरुष गले एक लागा। साहब कहते हैं, ये जितने देवी देवता पूजा कर रहे हो ना, सब के सब है नपुंसक। ये देवी देवता की पूजा तुम्हारा काम नहीं आने वाला है। और उसी की पूजा में लगे हुए तुम रात दिन, ये देवी, ये देवता, वो वो देवता, ये भगवान, वो भगवान, ये तीर्थ, यहाँ पानी चढ़ाओ, वहाँ पानी चढ़ाओ। पूजते रह गए तमाम देवी देवताओं को। साहब कहते हैं, जैसे नपुंसक पुरुष से जुड़ करके युवती की मन की आशा पूरी नहीं होगी, ऐसे ये तमाम मिट्टी पानी पत्थर के देवी देवताओं को पूजते पूजते तुम्हारी ज़िंदगी बीत जाएगी, तुम्हें अंदर आत्मशांति का अनुभव कभी नहीं होगा, तुम्हारी इच्छा पूरी नहीं होगी कल्याण की। किसी महापुरुष की मूर्ति है या चित्र है तो उसको देखने से उस महापुरुष की याद आती है, उसके त्याग तप की याद आती है, मन में सात्विक भावना आती है। ये चित्र और मूर्ति का उपयोग है। लेकिन हम भटक गए, उन्हीं को सब कुछ मान के लिए अब उसको भो नहला रहे हैं, सुला रहे हैं, जगा रहे हैं, श्रृंगार कर रहे हैं, खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, क्या फ़ायदा भाई? और भावुकता, इतनी भावुकता, इतनी आदमी संयम, साधना, विवेक, विचार भूल गया, सस्ता नुस्खा पड़ गया। बस भगवान की भक्ति का, भगवान भक्ति क्या है? मूर्ति की पूजा। और उसमें भी इतना भटका है आदमी, इतना भटका है कि हद। तिरुपति बालाजी, कौन नहीं जानता होगा, नाम कौन सुन, बहुत लोग गए भी होंगे।
वहाँ देखो, दर्शन करने के लिए लंबी लाइन कितनी लगती है, और दर्शन भी किसे मात्र एक दो सेकंड के लिए चौबीस घंटा खड़े हैं। अब मूर्ति काली है कि सफ़ेद है कि पत्थर की है कि लकड़ी की है, कोई कोई जान पाता है क्या? क्या है कि मूर्ति ये भी पता नहीं, अंधेरे में मूर्ति रखी हुई है, लेकिन लाइन लगी हुई चौबीस चौबीस घंटा देखने के लिए। और उसमें भी विचित्र विचित्र बात, इलाहाबाद के एक सज्जन गए थे तिरुपति, तो कहते कहता मैं तो काम से गया था, मेरा एक मित्र था, वो भी चलो तुम जा रहे हो तो मैं भी चलता हूँ। वो भी गए तो दर्शन करने दर्शन करने गए। कहे साहब लंबी लाइन थी, कहे कि इतने घंटा लगना पड़ेगा, तो कहे हम लोग नहीं लगेंगे, तो सौ पचास रुपया दिया, अंदर ले गए शॉर्टकट। खाली दफ्तरों में कमीशन नहीं है, भगवान के दरबार में भी कमीशन है, बिना कमीशन के वहाँ भी काम नहीं चलता है। तो दे दिया उनको, तो जल्दी पहुँचा दिया, तो वहाँ भी जाने के बाद पचास ढाई घंटा तो खड़ा होना ही पड़ता है। तो बता रहे थे कि ऐसे चर्चा चली मंदिर पुजारी से बात हुई, तो बताएँ कि रोज़ सुबह चार बजे वो भगवान को नहलाया जाता है। तिरुपति बालाजी की जो मूर्ति है उसको रोज़ सुबह सुबह चार बजे स्नान कराया जाता है। तो भगवान को नहाने देखने के लिए भक्तों की लाइन लगती है कि हम भगवान को नहाते देखते हैं, आदमी को तो नहाते देखते हैं रोज, भगवान को भी नहाने, नहाते देखना है, तो वहाँ लाइन लगती है। तो भीड़ हो गई देखने के लिए, तो शुल्क लगा दिया गया, बीस हजार रुपया दो तो भगवान नहाते हुए देखो। तो जो इलाहाबाद सज्जन गए थे उन्होंने कहा बीस हजार रुपया दे, दे करके सुबह चार बजे भगवान नहाए देखने के लिए कौन आता होगा? उन्होंने कहा अरे कौन आता होगा, ये ना पूछो कौन आता है। उन्होंने कहा यदि आप चाहते हैं कि भगवान को मैं नहाते हुए देखूं तो आज आप बीस हजार रुपये जमा कर दो, बीस साल के बाद नंबर आएगा आपका। यह है भगवान की भक्ति। अब फायदा क्या मिलेगा? कितना भटक गया है आदमी। साहब कहते हैं ये तमाम देवी देवताओं की पूजा करते करते तुम्हारी जिंदगी बीत जाएगी। जो चाहते हो मन की तृप्ति, मन का संतोष, मन की शांति, आत्मकल्याण, तुम्हारी ये कामना कभी पूरी होने वाली नहीं है। सही देवता को समझो, सही भगवान को समझो, वो सही देवता तुम्हारे भीतर बैठे हुए हैं। सगुन भगवान, सगुन देवता प्राणियों के रूप में देखो, और निर्गुण निराकार भगवान आत्मा के रूप में भीतर। मनुष्यों में भी सगुन में और माता पिता देवता है, वे भगवान हैं। गुरु निर्मल जीवन संत महात्मा देवता है, वे भगवान हैं, सगुन भगवान। और अंदर निर्मल निर्विकार शुद्ध बुद्ध आत्मा भगवान है। बाहर प्राणियों की सेवा बड़ों के प्रति आदर, आज्ञा पालन और अंदर बैठे भगवान का ज्ञान, आत्मशोधन, आत्मस्थिति, इससे मन को तृप्ति मिलेगी, इससे मन को संतोष होगा। बाहर भटकते रह जाओगे पूजा करते करते, ये तो बाल खेल है, खिलौना जैसा है। इसलिए ये खिलौनों में उलझो मत, ये बाल खेल में समय न व्यतीत करो। करत विचार जन्म गौ खीसे ईतन रहत असाधा। विचार करते करते जन्म बीत गया, शरीर, जीवन, मन अशुद्ध का अशुद्ध ही रह गया। कितने लोग कहते हैं बस साहब थोड़ा समय और रह गया है, बच्चे बड़े हो जाएं बस आपके पास ही आ जाऊंगा, बस साहब छुट्टी नहीं मिल रही है नौकरी से, बस नौकरी से रिटायर्ड हुआ कि बस आपके पास ही आया, कहते रह गए। और नौकरी से रिटायर्ड हुए दस साल पंद्रह साल हो गए। पर जब नौकरी करते थे छुट्टी लेकर के तो साल में एक बार दो बार गुरुजी दर्शन के लिए संतों पास पहुंच जाते थे। रिटायर्ड हो गया तब अब दो साल तीन साल में पहुंचते हैं, तृष्णा और बढ़ गई। पहले कहते थे बच्चे बड़े हो जाए, अपने पैर में खड़े हो जाए, शादी हो जाए महाराज बस आपके पास आ जाऊंगा। बच्चे बड़े हो गए, अपने पैर में खड़े हो गए, शादी हो गए, अब मूलधन का ब्याज आ गया, नाती पोते उसी मूल से अब गुरु के पास समय ही नहीं जाने का, और मोह माया बढ़ गई। विचार करते रह गए, बस इतना हो जाए तब भजन करूंगा, उतना हो जाए तो भजन करूँ, उतना हो जाए तो भजन करूंगा। खाली विचार करने से कुछ नहीं होगा, विचार को कार्य रूप में परिणत करो। खाली विचार करने में क्या लगता है? तकत तकावत तकी रहा सके न बेझा मार, सबे तीर खाली पड़ा चला कमा नहीं डार। सदगुरु कबीर की साखी है। बस लक्ष्य को देखते हैं, दूसरों को दिखाते हैं, लेकिन लक्ष्य पर बाण मार नहीं पाते। सारे तीर खाली पड़ गए, जीवन के सारी उम्र बीत गई, चला कमा नहीं डार। और अंत में जीव रूपी शिकारी शरीर रूपी धनुष को छोड़ करके यहाँ से विदा हो गया। खाली विचार ही ना करें, विचार का जीवन में प्रयोग भी करें, तब ये अशुद्धता, ये मैल, ये विकार धुलेंगे और शुद्धता आएगी, शांति आएगी। कौन नहीं जानता है ज्ञान की बातें? सब अपने अपने ढंग से जानते हैं, सब ज्ञानी हैं। लेकिन ज्ञान की बातों का हम प्रयोग ही ना करें, आचरण ही ना करें, खाली कहते सुनते रहें, उससे काम थोड़े होने वाला है। प्रयोग करना पड़ेगा।
तब काम बनेगा। सदगुरु कहते हैं, करत विचार जन्म गौ खीसे। विचार करते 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 जन्म बीत गया। रह गए जहाँ के तहां तक। इतन रह असाधा। ये शरीर, ये मन, ये जीवन असाध का असाध, अधूरा का अधूरा, अशुद्ध का अशुद्ध ही रह गया। चाहते मेहनत करते तो पूरा हो सकता था। अशुद्धि दूर होकर पूर्ण निर्मलता आ सकती थी, लेकिन नहीं, विचार करते रह गए। विचार करने में क्या मिलेगा? विचार करने से भी लगता भी क्या है? एक ने कहा अपने एक मित्र से कि यार, मैं अमेरिका जाने को सोचता हूँ, कितना रुपया लगेगा? तो मित्र ने कहा, सोचने में एक पैसा नहीं लगेगा। अरे जाओगे तब लगेगा ना पैसा, सोचने में क्या लगेगा? बस हम लोग भी सोच रहे हैं, साहब मैं भी मुक्ति पाना चाहता हूँ। सोचो रहो, खूब सोचो खूब सोचो, करो कुछ मत, क्या लगेगा? रहेंगे जहाँ के तहाँ। मुक्ति पाने को सोचते रहेंगे और संसार में फंसते चले जाएँगे, अधूरा का अधूरा, अशुद्ध का अशुद्ध रह जाएँगे। इसलिए जो जानते हैं उनका जीवन में प्रयोग करें, खाली विचार नहीं, आचरण। जानी बूझ जो कपट करो तो है ते ही असमंद न कोई, कहीं कबीर ते ही मूढ़ को भला कौन विधि हुई। जो जानबूझ करके कपट करता है, सदगुरु कहते हैं उसके जैसा अभागा और कोई नहीं है। अनजान में गलती हो गई, हो गई गलती, उसको क्या करोगे? लेकिन जानबूझ करके गलती करना, साहब कहते हैं उसके जैसा बुद्धू आदमी, उसके जैसा मूर्ख, उसके जैसा अभागा और कोई नहीं है। कहीं कबीर ते ही मूढ़ को, साहब कहते हैं ऐसे मूढ़ का भला कौन विधि हो, कल्याण कौन कर सकता है और कैसे हो सकता है? अज्ञानी को समझाया जा सकता है, सुधारा जा सकता है, ज्ञानियों को समझाना बड़ा मुश्किल, मुश्किल क्या असंभव। क्योंकि जो जानबूझ करके गलत कर रहा है उसको कौन समझाएगा? जान ही रहा है, समझ रहा है, फिर भी गलत कर रहा है, समझाएगा कौन उसको? सिर काट करके रख दो, वो समझ नहीं सकता है। इसी पर गोस्वामी जी का दोहा याद आता है, जानी सुनीति कुनीति रत, जागत ही रहे सोए, उपदेश बो जगाई बो तुलसी भलो ना होए।
जो सुनीति को, अच्छी नीति को, ईमानदारी को, सत्यता को, ज्ञान को, वैराग सबको जानता है, नीति नियम का भली प्रकार से जो ज्ञान रखता है, लेकिन ज्ञान रखने के बाद कुनीति में जाता है, गलत रास्ते में जा रहा है, और जो जागते हुए भी सोने की नकल कर रहा है, ऐसे आदमियों को समझाना और जगाना अच्छा नहीं होगा। जो आदमी सोया हुआ है, नींद लग गई है, गाढ़ी नींद लग गई है, उसे आप पुकारो, एक बार, दो बार, तीन बार नहीं सुनेगा, लेकिन चौथी बार तो सुन ही जाएगा, वो जाग जाएगा। लेकिन जो आदमी जागते हुए भी सोने की नकल कर रहा है, उसके सामने जाकर के नगारा भी पीटते रह जाओ घंटा भर तक, वो कभी जागेगा नहीं, वो तो जाग ही रहा है, केवल नकल कर रहा है। ऐसे ही जो अज्ञानी है, ना समझ है, उसको समझाया जा सकता है और समझा बुझा करके अच्छे रास्ते पर, कल्याण मार्ग पर लगाया जा सकता है। लेकिन जो सारी बातों को जानने के बाद भी कर रहा है गलत, उसे कैसे समझाओगे? जो गड्ढे में गिरने के लिए कमर कस कर तैयार है, कब तक रखवाली करोगे उसकी? वो कहीं ना कहीं से रास्ता निकाल कर गड्ढे में कूद ही जाएगा। इसलिए ऐसे लोगों के पीछे पड़ कर अपने समय को बर्बाद ना करो, बहन जाने दो उन्हें जैसा है। अपना काम है स्वयं आत्मकल्याण का काम करना। और जो श्रद्धालु हैं, सचमुच में जो जगना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, कल्याण मार्ग चलना चाहते हैं, उन्हें हित की बात, ज्ञान की बात बता देना, सही रास्ता दिखला देना, बस इतना ही किया जा सकता है। हम सबको समझा लेंगे ये कभी संभव ही नहीं है। और ज्ञानी संत सबको समझाने चक्कर में पड़े ही नहीं। और जो हठी हैं, विवादी हैं, कुतर्की हैं, उनके पीछे तो पड़ते ही नहीं हैं। मूर्ख सो क्या बोलिए, सब सो कहा बताए, इसलिए साहब ने कहा मूर्ख से क्या कहोगे, शर्त से अपना बस क्या चलेगा। इसलिए ऐसे हठी कुतर्की विवादी के पीछे पड़कर अपने समय को बर्बाद ना करो, अपना कल्याण का काम करें। और जो सरल जिज्ञासु हृदय हैं, भक्त हैं, विनम्र हैं, जो सुनना चाहते हैं, जगना चाहते हैं, उन्हें हित की बात बता दें, यही रास्ता है। तो इस पूरे पद में सदगुरु कबीर पहली बात ये कहते हैं कि मनुष्य, कि तुम्हारे भीतर विकारों की आग लगी हुई है, उस आग में तुम रात दिन जल रहे हो, इसलिए इस जलन, इस जलन से बचना है तो गुरु की शरण में लग।
गुरु की शरण में लगने के अलावा, उनके निर्देश में चल करके काम करने के अलावा बचने का और कोई रास्ता नहीं है। हम सच्चे गुरु की खोज करें। और मैंने कहा था, सच्चा गुरु कौन? जिन्होंने अपने भीतर की आग को बुझा लिया है, जिसका मन पूर्ण शीतल शांत हो चुका है, वही सच्चे गुरु हैं। और ऐसे गुरु की शरण में लग करके उनके निर्देश में चलकर अपनी आग को बुझाकर हम भी शीतल हो सकते हैं। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम। अहम शुद्ध चैतन्य ज्ञान स्वरूपम अजरहम अमरहम अखंडम अनुपम।